नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, Live Nation7 में आपका स्वागत है। मैं shadab mallick. बिहार में एक बार फिर मंत्रिमंडल विस्तार होने की बात सामने आई है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने समाधान यात्रा के दौरान मधुबनी में ये बातें साफ की कि मंत्रिमंडल का विस्तार किया जाएगा। जहां एक तरफ उपेंद्र कुशवाहा की बात सामने आ रही थी कि वो उप मुख्यमंत्री बिहार में बन सकते हैं, यहां तक कि मीडिया में भी ये बातें जब मीडिया ने उपेंद्र कुशवाहा से पूछी थी तो उन्होंने भी एक तरह से कहा जाए तो आ, अपनी खुशी जाहिर की
नखरे वाला बेटा हो या डाइटिंग वाली बेटी, डायबिटिक दादाजी हो या वेजिटेरियन मामा जी, सबको मिलेगा उनकी पसंद का खाना, बस एक क्लिक पर।
Download Rail Restaurant app and get tasty foods on your seat.
थी और ये उम्मीद जाहिर की थी। मगर मधुबनी में समाधान यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने साफ तौर से ये बात आ, कर दिया है कि जदयू की तरफ से कोई भी मंत्रिमंडल में शामिल नहीं होगा। वहीं राजद की जो दो सीट आ, खाली हुई है उसे लेकर आ, उन्होंने कहा कि उसमें आ, विस्तार किया जाएगा और वहीं कांग्रेस की भी बात कही गई। अब ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि Congress से कौन मंत्री बन सकते हैं, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस में पहले भी रेस चल रही थी कि कांग्रेस में मंत्री मंडल में शामिल Shakil Ahmad Khan जो कदवा के विधायक हैं वो इस रेस में थे, मगर बाद में वो पिछड़ गए और वो मंत्रिमंडल का हिस्सा नहीं बन सके। लेकिन इस बार जो मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है, जो कि खरमास यानी तिलसकरात के बाद मंत्रिमंडल का विस्तार बिहार में किया जाएगा, उसमें संभावना ये कहीं ना कहीं साफ तौर से नजर आ रही है कि Shakil Ahmad Khan को विधायक Shakil Ahmad Khan को मंत्रिमंडल में हिस्सा मिल सकती है। आपको बता दें कि Shakil Ahmad Khan कांग्रेस में लगातार बने हुए हैं, कांग्रेस के का, से काफ़ी दिनों से जुड़े रहे और लगातार दूसरी बार बिहार विधानसभा के सदस्य चुने गए हैं। उन्होंने कदवा से लगातार दूसरी बार जीत दर्ज की और वहीं ये बात भी अपने आप में आ, है कि उनकी पहुंच भी आ, कांग्रेस में उनकी कहीं ना कहीं एक पहचान है और शायद यही वजह है कि गुजरात में जो कांग्रेस की करारी शिकस्त हुई है उसकी जांच के लिए जो Congress की टीम बनाई है कांग्रेस के आला कमान ने, उस टीम, तीन सदस्यीय टीम का एक हिस्सा Shakil Ahmad Khan भी हैं। तो कहीं ना कहीं Shakil Ahmad Khan इस दावेदारी में नजर आ रहे हैं कि बिहार विधानमंडल का जो विस्तार होगा उसमें कांग्रेस के तरफ से वो मंत्री बिहार सरकार में बन सकते हैं। तो ये अभी तो कहना मुश्किल है कि आगे और कौन लोग होंगे, उस पर हम और भी चर्चा करेंगे, मगर अभी कांग्रेस की तरफ से हमें जो सबसे बड़ी दावेदारी नज़र आ रही है वो Shakil Ahmad Khan की नज़र आ रही है, क्योंकि वो लगातार दूसरी बार विधायक बने हैं और कहीं ना कहीं अपने क्षेत्र में उनकी जो पहचान है, जो उनकी तरफ से जो नज़र आता है, उससे कहीं ना कहीं ये लगता है कि कांग्रेस को भी इस बात का एहसास है और कांग्रेस में उनकी अहमियत इस बात से साफ तौर से नज़र आती है कि गुजरात में जो हार हुई कांग्रेस की, उसकी जांच कमेटी जो बनाई है कांग्रेस ने कि क्या कारण है कि गुजरात में कांग्रेस को इस तरह की शिकस्त का सामना करना पड़ा, तो उसमें भी तीन सदस्यीय कमेटी में Shakil Ahmad Khan भी मौजूद हैं। अब बहरहाल अभी जिस तरह से मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने उपेंद्र कुशवाहा की बात को सीधे तौर से नकार दिया है सब मीडिया द्वारा सवाल पूछे जाने पर, वहीं उन्होंने मंत्रिमंडल विस्तार की बात खरमास के बाद की है। अब देखना है कि आगे मंत्रिमंडल के विस्तार में क्या कुछ होता है। आप इस तरह की खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे हमारा वीडियो। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ ही साथ ट्विटर हैंडल पर फॉलो जरूर करें।